फ्रेंड्स, मैसेंजर में फिल्टर not working का प्रॉब्लम आ रहा है। हम यहाँ पे जैसे मैसेंजर ओपन कर देते हैं, कैमरा के इस आइकॉन पे जैसे क्लिक कर देते हो, तो क्लिक करने के बाद यहाँ पे आजू बाजू के जो फिल्टर है फ्रेंड्स, तो ये काम नहीं कर रहे। तो इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करूँ? मेरा काम कर रहा है बट कई ऐसे फिल्टर है फ्रेंड्स जो वर्क नहीं कर रहे। तो इस फिल्टर not working के प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करें, आज के इस वीडियो में जानने वाले। वीडियो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल है, वीडियो इन्फॉर्मेटिव लग रहा है, सॉरी इन्फॉर्मेटिव लग रहा है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना फ्रेंड्स। अपने फ्रेंड के साथ इस वीडियो को शेयर कर सकते हैं, जिनको प्रॉब्लम आ रही है उनके साथ इस वीडियो को शेयर ज़रूर करें। चलिए without any wasting your time जानते हैं समस्या का समाधान। सबसे पहले फ्रेंड्स, ये आपको प्रॉब्लम आ रही है, उसके लिए यहाँ पे आपको सबसे पहले मोबाइल के सेटिंग ओपन करनी है। ओपन करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपको नीचे आना है, यहाँ पे ऐप्स, ऐप्स मैनेजर या मैनेज ऐप का ऑप्शन आपको मिलेगा, तो इस पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे ऐप मैनेजमेंट का ऑप्शन आपको मिलता है या मैनेज ऐप का यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलता है फ्रेंड्स, तो इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपके मोबाइल के सब एप्लीकेशन आपको शो होंगे। फ्रेंड्स यहाँ पे आपको मैन्युअली सर्च करना है डायरेक्टली, सॉरी मतलब यहाँ पे डायरेक्टली आपको सर्च करना है मैसेंजर। अब जैसे सर्च करेंगे ये एप्लीकेशन यहाँ पे आपको दिखाई देगा, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद पहले तो फर्स्ट स्टॉप पे क्लिक करके ओके करिए, मतलब फर्स्ट स्टॉप पे क्लिक करिए फ्रेंड्स। क्लिक करने के बाद अब आगे नेक्स्ट स्टेप में आपको क्या करना है, सबसे फर्स्ट आपको स्टोरेज यूजेस के ऊपर क्लिक करना है या स्टोरेज का ऑप्शन आपको दिखाई देगा, इस पर आपको क्लिक करना है। अब देख सकते हो यहाँ पे ऐप का डाटा भी शो हो रहा है, सब यहाँ पे शो हो रहा है, तो इसे हमें क्लियर करना है फ्रेंड्स। ओके, तो क्लियर कैच पे क्लिक करके क्लियर डाटा पे क्लिक करके ओके करिए। तो ये है फर्स्ट स्टेप। अब नेक्स्ट स्टेप में आपको क्या करना है फ्रेंड्स, अब यहाँ पे आपको परमिशन पे क्लिक करना है। मैन्युअली सब परमिशन यहाँ पे अलो कर दीजिए। अब देख सकते हो मैं मैन्युअली सब परमिशन यहाँ पे अलो कर रहा हूँ, जो ऑफ है वो यहाँ पे मैं अलो कर देता हूँ। ओके, अब ये अब अलो पे आप क्लिक कर देंगे and allow only while using the app, इस पे ही आपको क्लिक करना है फ्रेंड्स। ओके, अब यहाँ पे remove permission and free up space ये ऑप्शन आपको अनेबल दिखाई देगा, इससे आपको डिसेबल ही रखना है। ओके, अब नेक्स्ट स्टेप में आपको क्या करना है फ्रेंड्स, अब यहाँ पे आगे आपको क्या करना है, बैक आना है। बैक आने के बाद स्टोरेज यूजेस के ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे कुछ ऑप्शन आपको अनेबल दिखेंगे, उसे आपको डिसेबल करना है। Disable mobile data, disable wifi and background data, यह ऑप्शन डिसेबल है तो इसे अनेबल कर दीजिए। तो ये सेटिंग ठीक है या नहीं ये जरूर चेक करें। और एक बात friends, data saver mode on मत करिए, अगर ऑन किया है तो उस स्थिति में आपको ये प्रॉब्लम आ सकती है फिल्टर not working की। तो डाटा सेवर मोड आपको ऑफ ही रखना है। उसके बाद फ्रेंड्स इंटरनेट कनेक्शन एक बार ऑफ करिए। ऑफ करने के बाद फ्लाइट मोड को दो सेकंड तक आपको ऑन रखना है। ऑन रखने के बाद तुरंत ऑफ करिए एंड जो इंटरनेट कनेक्शन है उसे ऑन करिए। ऑन करने के बाद यहाँ पे आपको चेक करना है मैसेंजर ओपन करके कि आपका प्रॉब्लम सॉल्व हुआ है या नहीं हुआ। चलिए फिर भी आपको प्रॉब्लम आ रही है तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको प्ले स्टोर में सर्च करना है मैसेंजर। आफ्टर सर्च ये ज़रूर चेक करें कि मैसेंजर में कोई नया लेटेस्ट अपडेट तो नहीं आया है, तो अपडेट ज़रूर कर लिया कीजिए। अपडेट से ये प्रॉब्लम सॉल्व होने के चांसेस आपके बढ़ जाएंगे।
फिर भी ये प्रॉब्लम आपका सॉल्व नहीं हो रहा है तो उस स्थिति में आपको क्या करना है फ्रेंड्स, यहाँ पे थोड़ा नीचे आना है। नीचे आने के बाद डेवलपर कॉन्टैक्ट के ऊपर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे ईमेल दिखेगा तो इस ईमेल पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद सब्जेक्ट में यहाँ पे आपको लिखना है messenger filter not working. अब नीचे प्रॉब्लम थोड़ा एक्सप्लेन करके बता सकते हैं, जैसे कि after open my messenger app not working camera filters, please solve this problem as soon as possible. इतना आपको लिखना है, उसके बाद सेंड बटन पे क्लिक करना है। तो इस तरह से messenger filter not working problem को आप सॉल्व कर सकते हो। अब यहाँ पे भी आपको कुछ दिक्कत आ रही है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं, और किस टॉपिक के बारे में आपको प्रॉब्लम आ रही है तो भी कमेंट करें। और एक बात, जाते जाते इस वीडियो को लाइक जरूर करना फ्रेंड्स, लाइक से मोटिवेशन मिलता है, मोटिव मिलता है एक सही जानकारी देने के लिए, जरूर लाइक करें। एंड साथ में इस तरह के सही वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब एंड बेल आइकॉन पे क्लिक कर सकते हैं। तो धन्यवाद फ्रेंड्स, अत्यंत आभारी वीडियो देखने के लिए। Thank you.